नमस्कार। तो Mensuration में हमने सबसे पहले पेरीमीटर देखा था, मतलब अगर कोई भी फिगर दिया हुआ हो तो उसकी बाउंड्री की लेंथ, ठीक है। फिर अब हम आए थे Area के अंदर कि कोई सरफेस दिया हुआ हो, सरफेस क्लोज्ड फिगर का, क्योंकि क्लोज्ड होना जरूरी है, उसके अंदर कितना सरफेस है उसको जो मेजर करते हैं उसको बोलते हैं Area. नमस्कार। तो Mensuration में हमने सबसे पहले पेरीमीटर देखा था, मतलब अगर कोई भी फिगर दिया हुआ हो तो उसकी बाउंड्री की लेंथ, ठीक है। फिर अब हम आए थे Area के अंदर कि कोई सरफेस दिया हुआ हो, सरफेस क्लोज्ड फिगर का, क्योंकि क्लोज्ड होना जरूरी है, उसके अंदर कितना सरफेस है उसको जो मेजर करते हैं उसको बोलते हैं Area, ठीक है। अच्छा, हमने कुछ, अ, फिगर्स तो ऑलरेडी देखे थे कि रेक्टेंगल क्या होता है, स्क्वायर क्या होता है, फिर इनके पेरीमीटर्स देखे थे। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि हर सरफेस रेगुलर हो। रेगुलर सरफेस मतलब क्या? रेगुलर का मतलब जिसके अंदर सब साइड्स इक्वल इक्वल हो, ये ज़रूरी नहीं है, है ना। अगर हमको इर्रेगुलर फिगर दिया हुआ हो और फिर उसका Area मेजर करना हो तो हम क्या कर सकते हैं, एक स्क्वायर्ड पेपर आता है या फिर ग्राफ पेपर आता है। ग्राफ पेपर या स्क्वायर्ड पेपर के अंदर स्क्वायर जैसे बने रहते हैं। ग्राफ पेपर के अंदर भी इंच ग्राफ भी होता है और सेंटीमीटर ग्राफ पेपर भी होता है। सेंटीमीटर ग्राफ पेपर में जो हर स्क्वायर बना रहता है वो एक सेंटीमीटर बाय एक सेंटीमीटर का होगा, और इंच वाला ग्राफ पेपर होगा उसके अंदर एक इंच बाय एक इंच के स्क्वायर्स बने रहते हैं, ठीक है। तो हमको जिस सरफेस का Area निकालना हो हम क्या करें, उस फिगर को हमारे ग्राफ पेपर के ऊपर या फिर स्क्वायर्ड पेपर के ऊपर रख दें। उसको जैसे ही रखेंगे, अब हमने पिछली बार देखा था, देखिए ये जो फिगर है ये कुछ तो पूरे पूरे स्क्वायर्स कवर कर लेगा, है ना, लेकिन इसमें से कुछ स्क्वायर्स होंगे जिनका आधे से कम पोर्शन कवर करेगा।
तो जहाँ पे भी आधे से कम कवर कर रहा है उसको तो निग्लेक्ट कर दो, और आधे से ज़्यादा अगर कवर कर रहा है तो उसको हम पूरा स्क्वायर कंसीडर कर लेंगे, ठीक है। और जो एग्जैक्ट आधा ले रहा है तो उसको आधा कंसीडर करना है, है ना। जो एग्जैक्ट आधा है उसको तो आधा कंसीडर करना है, जो आधे से कम वाला है उसको छोड़ देना है, जो आधे से ज़्यादा वाले हैं उनको पूरा स्क्वायर कंसीडर करना है, ठीक है। और इस चीज़ का यूज़ करके हम अप्रॉक्सीमेट Area निकाल सकते हैं किसी भी गिवन सरफेस का, ठीक है। तो अब हम आते हैं कुछ क्वेश्चंस जो इसके ऊपर बेस्ड होंगे। So here in this example, इस एग्जाम्पल के अंदर find the area of the shape shown in the given figure. तो यहाँ पे जो शेप है वो इस तरह का बना हुआ है और इसका हमको Area निकालना है। तो यहाँ पे पूरा प्रोसेस दिया हुआ है आपको कि किस तरह से इसका Area निकालना है। तो देखिए solution, this figure is made up of line segments. तो यहाँ पे ये जो फिगर है ये लाइन सेगमेंट्स का बना हुआ है। Moreover it is covered by full squares, ये पूरे स्क्वायर से भी कवर्ड है एंड हाफ स्क्वायर्स ओनली। तो देखिए यहाँ पे ये, ये पर्टिकुलर फिगर इस तरह का है जिसके अंदर आधे स्क्वायर भी कवर हैं और पूरे पूरे स्क्वायर भी कवर हैं। This makes our job simple. तो ये वाला एग्जाम्पल तो ऐसा है जिसके अंदर हमको इजी है ये निकालना। अब यहाँ देखें फुली फिल्ड स्क्वायर्स, तो जो पूरे पूरे स्क्वायर कवर किए हुए हैं, एक ये वाला है, एक ये वाला है और एक ये वाला है, तो तीन तो इसमें फुल कवर किए हुए हैं, है ना। और फिर हाफ फिल्ड स्क्वायर्स, आधे आधे वाले कितने हैं, तो हम यहाँ पे देखेंगे ये आधा है, इधर ये आधा है और इधर भी ये आधा है, ठीक है। So this is 3, this is also 3।
Therefore area covered by full squares, तो तीन स्क्वायर जो फुल हैं उसमें कितना हो जाएगा, 1 into 3 means this is 3 square unit. ठीक है, तो ये जो पूरे पूरे वाले हैं ये एक दो और ये तीन, तो तीन स्क्वायर यूनिट तो इसने कंसीडर कर ले लिया है ना। और फिर उसके बाद में, अ, 3 स्क्वायर यूनिट्स, और यहाँ पे जो आधे आधे वाले हैं वो भी 3 हैं, तो half plus half plus half मतलब हो गया 1 एंड हाफ, तो 1 एंड हाफ और प्लस ये 3, तो ये हो गया 4 and half. So here, uh, total area will become 4 and half square units. तो ये 4 एंड हाफ स्क्वायर यूनिट्स हो जाएंगे। फुल स्क्वायर्स वो 3 स्क्वायर यूनिट लेगा, और जो आधे आधे वाले 3 वो हैं आधे आधे स्क्वायर को कंसीडर कवर करने वाले, तो वो 3 हैं, तो उसका 1.5 स्क्वायर यूनिट हो गया, 1.5 प्लस 3 तो ये हो गया 4.5 स्क्वायर यूनिट। ठीक है, now come to next. Next example is by counting squares estimate the area of the figure. अब देखिए यहाँ पे ये इरेगुलर फिगर है और इसका Area हमको निकालना है, तो हम इसको उठा के स्क्वायर पेपर के ऊपर रख देंगे। ठीक है, इसको जब स्क्वायर पेपर के ऊपर रखा तो हम ये देखेंगे, अब पहले देखिए पूरे पूरे वो निकालेंगे। फुली फिल्ड स्क्वायर्स, तो फुली फिल्ड स्क्वायर देखें हम इसमें कितने आ रहे हैं। एक ये पूरा है, एक दो तीन चार पाँच छः, फिर सात आठ नौ दस और एक ये ग्यारह। तो ग्यारह तो हमारे पास में फुली कवर्ड वाले स्क्वायर्स। ठीक है, तो इनका एस्टिमेटेड Area हो गया 11 स्क्वायर यूनिट। फिर हाफ फिल्ड स्क्वायर्स हम देखें, आधे आधे जो ये, अ, कवर किए हुए हैं, और तो आधे आधे वाले यहाँ पे 3 हैं। देखिए कौन कौन से हैं, ये एक आधा है, ठीक है, फिर एक ये आधा है, और फिर एक ये आधा है, है ना। तो यहाँ पे तीन आधे आधे वाले हैं, तो यहाँ पे इसका, अ, जो Area हो जाएगा वो वन एंड हाफ हो जाएगा। ये one and half, it will be one and half, right. फिर more than half filled square, आधे से ज़्यादा वाले, अगर अग-, हम देखेंगे तो आधे से ज़्यादा वाले यहाँ पे सात स्क्वायर आ रहे हैं। तो सात में से एक ये वाला, एक ये वाला, दो, फिर तीन, चार, पाँच, छः और ये सात। तो सात हमारे पास में स्क्वायर ऐसे हैं जो मोर देन हाफ फिल्ड हैं, लेकिन हमने ये देखा था कि आधे से ज़्यादा अगर होगा तो उसको हम पूरा मान लेंगे, है ना। तो पूरा मान लिया तो इसमें सात स्क्वायर यूनिट्स हो गए, ठीक है। सो, हाँ, then after this less than half filled, अब इसमें कोई बचे ही नहीं तो वो ज़ीरो हैं, कोई भी नहीं है, एक भी नहीं है इसमें, है ना। तो now see this is, this total is actually this should be if 3 are half filled, तो this should be 11 and, uh, 18, 18 and this 19, 19 and half will be the area of this, area of this irregular figure. तो इस तरह से हम अप्रोक्सीमेट Area निकाल सकते हैं इसमें, ठीक है। ये प्रोसीजर है। Now let us come to next one. Find the area of the following figure by counting squares. अब इसमें स्क्वायर्स को काउंट करके और हमको इसका Area निकालना है, है ना। तो, uh, let us come to this. सबसे पहले ये स्क्वायर है, इस स्क्वायर का Area, तो ये हो जाएगा पहला Area of square will be equal to, अब इसमें देखें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ और नौ, नौ कंप्लीट स्क्वायर्स हैं, तो नाइन स्क्वायर यूनिट, तो this is nine square unit.
ठीक है, अगर ये हम सपोज करें कि ये फर्स्ट फिगर है, फिर ये सपोज सेकंड फिगर है, है ना, तो second area of figure 2, second का फिगर का एरिया देखें। अब देखिए यहाँ पे 1 2 3 4 और ये 5, तो इसके अंदर 5 वो हैं, तो 5 स्क्वायर यूनिट, तो 5 स्क्वायर यूनिट्स ये इसका एरिया हो जाएगा। ठीक है, now come to next one. अगर इसको हम लें, ये फिगर 3 है, ये अगर थर्ड फिगर है तो third area of figure 3 will be equal to area of figure 3 will be equal to, यहाँ पे अगर हम देखें कि इसमें फुल स्क्वायर्स कितने हैं, 1 2 और आधे आधे, तो ये 1 2 और 3, 2 के तो ये हो गए 2 और प्लस आधे आधे वाले 3 हैं, मीन्स 3 इंटू हाफ, मतलब ये हो गए 2 और प्लस 3 इंटू हाफ ये हो गया 1.5, means this will be 3.5 square unit. ठीक है, then come to fourth one, ये फोर्थ वाला। ठीक है, अब फोर्थ के अंदर हम देखेंगे area of figure 4 will be equal to, अब देखिए ये वाला फिगर, इसके अंदर देखें कितने स्क्वायर्स हैं, 1 2 3 4 5 6 7 और 8। So this will be 8 square units.
ठीक है, अब लास्ट इसको हम फिगर नंबर 5 दे दें, इसको फिगर नंबर 5। तो इसके अंदर fifth is area of figure 5, this is equal to, अब इसमें काउंट करें तो ये होगा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 10। Means this will be 10 square units. ठीक है, so this will be 10 square units. तो अब हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन एक्चुअली क्वेश्चन के पहले हम देखेंगे कि रेक्टेंगल का और स्क्वायर का Area कैसे निकाला जा सकता है। ठीक है, तो Area ऑफ रेक्टेंगल ये होता है लेंथ इनटू ब्रेड्थ। ये एक्चुअली फॉर्मूला होता है Area ऑफ रेक्टेंगल का, और ऐसे ही Area ऑफ स्क्वायर का फॉर्मूला होता है साइड इनटू साइड, और ये हम देख सकते हैं। अब जैसे देखिए यहाँ पे ये रेक्टेंगल है, है ना, ये इसमें 1 2 3 4 5, 5 सेंटीमीटर की अगर ये साइड है और 3 सेंटीमीटर की ये साइड है। ठीक है, हम इसको वेरीफाई करके देखेंगे कि सचमुच में लेंथ इनटू ब्रेड्थ होता है कि नहीं होता है। तो यहाँ से हम क्या करें, इन स्क्वायर्स को काउंट कर लें। तो इसको अगर काउंट करेंगे तो देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15, मतलब Area ऑफ रेक्टेंगल ये 15, अ, स्क्वायर्स दिख रहे हैं इसमें छोटे वाले, और 15 5 इंटू 3 ये भी 15 होता है।
तो 5 इंटू थ्री ये भी फिफ्टी, 15 है और इसमें अगर हम काउंट करें तो वो भी 15 है। इसका मतलब Area वो लेंथ इंटू ब्रेड्थ 5 इंटू 3 के बराबर है, है ना। तो यहाँ पे हम देखेंगे Area ऑफ रेक्टेंगल ये है 15 स्क्वायर्स, है ना। तो ये हो गया 15। और लेंथ इंटू ब्रेड्थ देखें तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ, तो लेंथ इंटू ब्रेड्थ ये है 5 into 3, means this is also 15, है ना। ये भी 15 है, ये भी 15 है और ये सेंटीमीटर्स में है, तो यहाँ पे ये इतने स्क्वायर सेंटीमीटर हो गया। यहाँ पे 5 सेंटीमीटर इंटू 3 सेंटीमीटर, ये भी फाइव, अ, 15 स्क्वायर सेंटीमीटर हो गया, square centimetre. Therefore area of rectangle, area of rectangle will be equal to, क्योंकि ये भी 15 है, ये भी 15, तो ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा। This will be length into breadth, ठीक है। तो यहाँ से अब आपको ये फॉर्मूला याद रखना है और इसमें अगर आपको लेंथ और ब्रेड्थ दी हुई हो तो आपको वो स्क्वायर्स काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे लेंथ को ब्रेड्थ से मल्टीप्लाई कर दो और आपके पास में Area आ जाएगा, ठीक है। तो अब आगे देखें Area ऑफ स्क्वायर, ये साइड इनटू साइड होता है, इसको भी हम वेरीफाई करके देख लें। यहाँ पे ये दूसरा फिगर दिया हुआ है, इस स्क्वायर्ड पेपर में हमने ये स्क्वायर बनाया जिसकी साइड 4 सेंटीमीटर बाय 4 सेंटीमीटर है। अब इसके अंदर भी हम ये छोटे वाले स्क्वायर्स को काउंट करके देख लें कितने कितने स्क्वायर्स हैं। तो देखिए यहाँ पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 और 16 स्क्वायर्स बन रहे हैं। तो 16 स्क्वायर्स छोटे छोटे एक एक सेंटीमीटर के, तो ये हो जाएगा 16 square centimetre. So area ऑफ स्क्वायर, ये 16 हैं तो 16 स्क्वायर सेंटीमीटर, इसको ऐसे भी लिखते हैं, चाहे ऐसे स्क्वायर सेंटीमीटर लिखो या फिर सेंटीमीटर का के ऊपर उसका स्क्वायर लिख दो, है ना। अच्छा, फिर हम ये भी देखें side into side, side into side is equal to, यहाँ पे साइड है 4 सेंटीमीटर और दूसरी साइड ये भी है 4 सेंटीमीटर। अब 4 इंटू 4 कितना होता है, 16 स्क्वायर सेंटीमीटर। मतलब Area ऑफ स्क्वायर भी 16 आ रहा है, साइड इंटू साइड भी 16 आ रहा है। इसका मतलब area of square is equal to side into side, so therefore area of square is equal to side into side. ये हमारा फॉर्मूला बन जाएगा, ठीक है। तो आगे से आप ये दोनों फॉर्मूले डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। अगर साइड दी हुई है तो उस केस के अंदर आपको ये छोटे-छोटे स्क्वायर्स काउंट करने की ज़रूरत नहीं है, सीधे फार्मूला लगाओ और आंसर ले आओ, ठीक है।